दोस्तों मुरब्बा चाहे कोई भी हो सेहत को कुछ ना कुछ लाब जरूर मिलता है पोसक और एंटी ओक्चिडेंट गुणों से भरपूर होने के कारण ये स्वास्ते के लिए फायदे मंद नहीं बलकी खूपसूर्ती भी बढ़ाता है इन सब मुरब्बों में एक हरड का मुरब्बा भी सामिल है जिसके सेवन से सरीर को कई फायदे मिलते हैं ये मुरब्बा पेट के लिए किसी अमरत से कम नहीं होता है पेट की कई समस्याओं को आसानी से धूर करता है इसके सेवन से इम्मिनिटी मजबूत होने के साथ सरीर भी हल्दी रहता है आईए जानते हैं हरड का मुरब्बा खाने के फाइदों के बारे में एलर्जी में लाबकारी ताउचा पर एलर्जी होने पर हरड बहुत लाब करती है जल्द एलर्जी से रहत पाने के लिए इस फल को पानी में उबाल कर काड़ा बनाएं और दिन में दो बार इसका सेवन करें वहीं अगर नियमित रूप से हरड के मुरब्बे का सेवन किया जाए तो ताउचा पर एलर्जी नहीं होगी पेट के कीडे अक्सर बच्चों में पेट के कीडे हो जाते हैं वैसे तो ये परेशानी बड़े लोगों में भी हो सकती है लेकिन अगर रोजाना हरड का मुरब्बा खाया जाए तो पेट में कीडे नहीं होंगे पत्री की समस्या अगर किसी के मुतरासे में पत्री है तो उसे रोजाना हरड का मुरब्बा खाना चाहिए और खूब पानी पिए पत्री की परेशानी जल्द खतम हो जाएगी ज्यादा पानी का सेवन पत्री को बाहर निकालने में मदद करती हैं गठिया में लाबकारी किसी को अगर गठिया की समस्या हो जाए तो उसके सरीर के अलग-अलग हिस्सों में दर्द रहने लग जाता है और कैं बार तो सरीर सही तरीके से काम भी नहीं कर पाता इस समस्या से दूर रहने के लिए हरड का मुरब्बा लाबकारी होता है इस मुराब्वे को गुड के साथ सेवन करने से गठिया में सुधार हो सकता है उल्टी की समस्या अगर आपको भी उल्टी आने की समस्या है तो हरड का मुराब्वा खाया जा सकता है ये मुराब्वा खाने से मितली और उल्टी से आरा मिलेगा साती पाचन भी दुरुस्त होगा दोस्तो अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इससे लाइक करें और जादा से जादा सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें